वे साफ है कि इस वीडियो में अच्छे कासे स्पोइलर्स होने के चांसेज हैं तो इन दिल दहला देने वाले और धरती हिला देने वाले स्पोइलर्स का ध्यान रखते हुए चले शिरू करते हैं इन्फिनिटी वार का अंत हमारे सूपर हिरोस को सही जगा छोड़कर नहीं गया और एंड गेम शुरू होगा यहीं से उपर से मार्वल स्टूडियोज एंड गेम के इस ट्रेलर की शुरुवात में फ्रेंचाइजी के तीन बड़े सूपर हिरोस की जड़नी दिखा के हम फैंस को चिंता में डाल रहा है पर इस मूवी में जो भी हो हम जानते हैं और एवेंजर्स कह भी रहे हैं कि वो लड़ेंगे वो भी आकरी सांस तक तो फिलाल इस सांस के साथ मैं अपना ब्रेक्डाउं शुरू करता हूँ तो ट्रेलर शुरू होता है आयन मैन 1 और 3 के फुटेज के साथ जहां हम देख रहे हैं आयन मैन को अपने करेंट सिचुएशन में फिर हमें दिख रहे हैं कैप अपने शुरुवाती दिनों में प्लस यहां बैग्राउंड में हम पैगी की आवाद सुन सकते हैं जो कि कह रही है कि दुनिया बदल चुकी है और हम इससे कोई भी वापिस नहीं जा सकता तो यह चाहे आप मानो या ना मानो पर यह सीधा सीधा इशारा है टाइम ट्रैवलिंग का जहां हम ऐसा कह सकते हैं कि एवेंजर्स खास करकि कैप टाइम में पीछे जाएंगे और इसी बात चीज़ के बीच हमें हौकाई दिखता है अपनी फैमिली के साथ अगर आप यहां नोटिस करो तो हौकाई अपनी बड़ी बेटी को तीर चलाना सिखा रहा है प्लस पीछे आप नोटिस कर सकते हैं क्लेंट के बागी दो बच्चो और उसकी वाइफ को टेबल सेट करते वे कई लोग का कहना है कि यह केट बिशप है जबकि असली में हौकाई की बेटी का नाम लीला बार्टन है और इसी फुटेज के बाद हौकाई के रोने रफ्तार को देखकर ऐसा कहा जा सकता है कि उसकी पूरी फैमिली थैनॉस की चुटकी का शिकार हो जाएगी इसके ठीक बाद हम देख सकते हैं थौर के शुरुवाती मुवी के फुटेज जिसकी साथ साथ थौर की बातों से लग रहा है कि सारे सूपरी उसके सामने धूल बनने का उस पर गहरा असर पड़ा है पर इसी बीच लंबे लाल बालो वाली ब्लैक वीड़ो के सामने बैटे कैप कह रहे हैं कि वो इन सबसे आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक वो ये सब ठीक ना कर दें और इसके ठीक बाद हमें कुईक लुक मिलता है ब्रूस का एवेंजर्स हेड़कॉर्टर में जसके बाद हम देख सकते हैं सकॉट लैंक को मिसिंग पोस्टर्स देखते हुए इसके बाद हमें ब्लैक वीड़ो के साथ दिखता है हौकाई और कही न कहीं ऐसा लग रहा है कि ये दोनों मिशन पर जा रहे हैं, या आ रहे हैं, क्यूंकि हम जानते हैं कि अगर ये किसी मिशन पर जाएंगे, तो इनके पास होगा एक special suit, जिसके बारे हम आगे बात करेंगे, फिलाल नजर डालते हैं इस जगा पर, अगर आपने end game का big game spot देखा है, तो आपने उसमें hawk रहने का कारण भी हमें कही ना कहीं clear है, इसके अगली shot में हमेशा की तरह rocket को gun lock करते हैं, वो भी war machine के कंदों पर चड़े, इससे cool और क्या होगा, हाला कि पता नहीं big game spot और इस trailer में, rocket के quantum suit को dark क्यों दिखाय जा रहा है, पर इस जगा पर एक बात तो clear है, कि अपने जुगा से, जहां cap रो रहे थे, जिसके बाद हमें quick look मिलता है hawkai का अपने mohawk के साथ, इसके ठीक बात हमें दिखता है ant man, और अगर आप इस shot को frame by frame देखोगे, तो आप notice कर सकते हैं background में एक light को, चुकि obviously या तो किसी light source से है, या किसी explosion से, आगे हम देख सकते है थार को अपनी बि विला को किसी दवाई के बीच किसी अंजान आदमी से लड़ते हुए, अभी quantum suits के दिखने के विए से ये बताना मुश्किल है कि ऐसा कब हो सकता है, पर जब भी हो, ये नजारा देखने लायक होगा, इसके बाद हमें black video के गोली चलाने वाले moment का extended shot दिखता है, जहां वो इ इस movie का total running time 180 minutes यानि 3 घंटे है, तो इतनी देर में तो Russo Brothers हमें क्या से क्या दिखा देंगे, इसके ठीक बाद हम देख सकते हैं Big Game Spot में देखे इस shot के extended version को, जहां अपने cap शायद उसी जगा है, जहां Nebula, Rocket और War Machine हमें पिछले shots में देखे, और यहीं इसी moment में कहीं अपना छो हिम्मत से बारे Tony को, जो कि background voice के साथ जुड़ते हों बोल रहा है कि वो आखरी सांस तक लड़ेगा, और इसके बाद आता है वो moment जो कि Russo Brothers हमें हर टेलर और हर स्पॉट में दिखा रहे हैं, और यह moment continue हो रहा है Avengers के अपने quantum suit में आगे बढ़ते हुए, इन suits के बारे में हम फ Avengers के बीच दिखा के ऐसा लग रहा है कि Marvel ने fans की चिंता यहीं खतम कर दी, इससे बढ़िया तो सीज़ा Thanos को ही मारते हो दिखा रहेते, पर कोई बात नहीं, तो इससे पहले trailer खतम हो, Marvel Studios हमें वही surprise देता है जो कि हमें Captain Marvel के mid-grade scene में मिला, और यह surprise है खुद Captain Marvel, वो भी Thor के सामन शुरुआत में हम देख सकते हैं कि मामला थोड़ा अलग लग रहा है, क्यूंकि हम Captain Marvel movie में देखी चुके हैं कि Carol को कोई हलके में नहीं ले सकता, और जो जो उसे हलके में लेता है, वो खुद हलका हो जाता है, और इसलिए आप notice कर सकते हैं कि Thor के अपने Stormbreaker को बुलाने पर भ तो ये तो वो details थे जो कि हमें trailer में देखें, पर सोचने वाली बात यहां यह है कि इस पूरे trailer में हमें Thanos कहीं भी नहीं देखा, जो कि बहुत ही जाद सोचने वाली बात है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि 6 Infinity Stones को हाथ में सजाय Thanos तक पहुँचना Avengers के लिए बहुत मुश्किल है, तो guys, ये था Complete Breakdown Avengers Endgame के trailer 2 का, इस trailer में इतने जबरदस moments थे कि अब इस movie का हम fans कैसे wait करेंगा हमें नहीं पता, पर फिर बिर अगर मुस्ते कोई tale miss हो गई हो, या आपके उसको इनया fact is video से related, तो please on your comment पे ज़रूर बताएं, साथ ही साथ आप मुझे ये बताएं, कि आपके हिस endgame में कौन जाद हो मचाएं